adipurush जैसे कचरे को देखने के बाद अब फैंस prabhas की salaar इस फिल्म से बहुत सारी उम्मीदें लगा के बैठे हैं। और अगर मैं अपना पर्सनल बताऊं तो एक्चुअली मैं salaar के लिए prabhas की वजह से एक्साइटेड नहीं हूं, बल्कि ये फिल्म kgf के यूनिवर्स की है और खुद prashanth neel इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं, जिसकी वजह से मुझे इस फिल्म पे अंधा भरोसा है कि चाहे कुछ भी हो जाए salaar ये फिल्म अच्छी निकलने ही वाली है। इवन हाल ही में इसका जो टीजर आया था उसे देख के तो लोग पागल ही हो गए। हालांकि उस टीजर में हमें ज्यादा कुछ दिखाया नहीं गया था, लेकिन लोगों का इस फिल्म के लिए पागल होने के पीछे का रीजन prabhas तो है ही, लेकिन I think prabhas से भी ज्यादा लोग kgf universe की वजह से और prashanth neel की वजह से इस फिल्म के लिए एक्साइटेड है। एक्चुअली मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ और prabhas को इसका पूरा क्रेडिट इसलिए नहीं दे रहा हूँ क्योंकि बाहुबली के बाद prabhas ने हमें जितनी भी फिल्म्स दी है मुझे वो फिल्में उतनी पसंद नहीं आई। और adipurush का तो क्या ही कहना, बाहुबली तक तो मुझे prabhas बहुत पसंद थे, लेकिन adipurush इस फिल्म को देखने के बाद मुझे कहीं ना कहीं थोड़ा सा डिसअपॉइंटेड फील तो होता ही है। लेकिन ऐसा मत समझना कि मैं salaar के लिए एक्साइटेड नहीं हूँ, बल्कि prabhas salaar में जो कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं मैं उसे देखने के लिए जेन्युइनली एक्साइटेड हूँ, क्योंकि मैं सच में prabhas को किसी अच्छी फिल्म में देखना चाहता हूँ। लेकिन फिर भी इस मंथ में मैं इस फिल्म को देखने के लिए सच में बहुत एक्साइटेड था। बट salaar को लेके अभी जो बैड न्यूज आई है उसे सुन के ऐसा लग रहा है कि हमें इस फिल्म को देखने के लिए और भी वेट करना पड़ेगा, क्योंकि salaar की जो इनिशियल रिलीज डेट थी यानी कि 28 सितंबर, उससे अब ये फिल्म पोस्टपोन हो चुकी है। लेकिन मैं ये क्लियर कर दूं कि इस न्यूज को अभी तक किसी ने भी ऑफिशियली कंफर्म नहीं किया है, बट I think इस न्यूज को जल्द ही ऑफिशियली भी कंफर्म किया जाएगा। वेल, अभी तक salaar के डिले के पीछे का मेन रीजन क्या है ये अभी तक किसी को कंफर्म नहीं पता, बट अभी जो रिपोर्ट सामने आई है उसके हिसाब से salaar के डिले के पीछे दो रीजन है जो कंफर्म तो नहीं है। लेकिन इसका फर्स्ट रीजन ये है कि salaar की जो इनिशियल रिलीज डेट थी यानी 28 सितंबर, उसके कुछ ही वीक्स पहले ही शाहरुख खान की जवान ये फिल्म रिलीज हो रही है। यानी जवान का अभी जो ट्रेलर रिलीज हुआ था, जिसका मैंने रिव्यू भी किया है, अगर नहीं देखा है तो देख लेना। सो उसी ट्रेलर को देखने के बाद फैंस के बीच में इस फिल्म को लेके बहुत हाइप बन चुकी है। जवान के लिए लोग पागल हो चुके हैं। सो जवान की हाइप के साथ salaar का क्लैश ना हो और salaar पे इसका कोई निगेटिव इफेक्ट ना पड़े, इसकी वजह से मे बी salaar को पोस्टपोन किया जा रहा है। बट I think मेरे हिसाब से salaar के डिले होने के पीछे का रीजन ये नहीं है, बल्कि जो दूसरा रीजन है जिसमें कहा जा रहा है कि salaar का अभी भी बहुत सारा पोस्ट प्रोडक्शन वर्क बाकी है और वो पोस्ट प्रोडक्शन वर्क सितंबर के 28 तक कंप्लीट नहीं हो पाएगा, जिसकी वजह से इस फिल्म को डिले मिला है और अच्छा खासा डिले मिला है। और I think यही रीजन है क्योंकि पोस्ट प्रोडक्शन वर्क कंप्लीट नहीं हुआ है और फिल्म के सक्सेस के लिए पोस्ट प्रोडक्शन वर्क बहुत जरूरी होता है, क्योंकि उसी में फिल्म का प्रमोशन भी किया जाता है। हालांकि फिल्म की हाइप इतनी बन चुकी है कि फिल्म को अगर अभी भी रिलीज कर दिया जाए तो फिल्म को हिट होने से कोई भी नहीं रोक सकता, बट फिर भी पोस्ट प्रोडक्शन वर्क बहुत जरूरी होता है और इसीलिए इस फिल्म को डिले किया जा रहा है। लेकिन अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि फिर अब salaar कब रिलीज होगी। तो salaar की फाइनल रिलीज डेट अब तक कंफर्म तो नहीं है, लेकिन कहा जा रहा है कि ये फिल्म या तो दिसंबर में रिलीज होगी या फिर 2024 के जनवरी में। वैसे देखा जाए तो ये डिले बहुत ज्यादा नहीं है, हम वेट कर सकते हैं, बट फिर भी फैंस के लिए ये तो एक बैड न्यूज ही है। सो हाँ, 2023 के दिसंबर तक या फिर 2024 के जनवरी तक salaar का पोस्ट प्रोडक्शन वर्क कंप्लीट हो जाएगा और मे बी तभी ये फिल्म हमें देखने को भी मिलेगी। लेकिन फिर भी मैं ये क्लियर कर दूं कि अभी तक इसकी ऑफिशियल कंफर्मेशन मेकर्स की तरफ से नहीं की गई है। वेल, अगर ये न्यूज सच है तो इसकी जल्दी ही कंफर्मेशन भी हो जाएगी, तो हमें वेट करना पड़ेगा इस फिल्म को देखने के लिए। सो हाँ, salaar को लेके यही न्यूज आई है।
वेल, इसके रिलेटेड आपके क्या ओपिनियंस है इस डिले को लेके या फिर पोस्टपोन को लेके, मुझे कमेंट में जरूर बताना। साथ ही अगर आप लोगों को ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को अगर आप लोगों ने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर देना। और हाँ, कल मैंने नेटफ्लिक्स की जो One Piece live action series आई है उसका रिव्यू किया है, अगर आप लोगों ने वो वीडियो अब तक नहीं देखी है तो स्क्रीन पे नजर आ रही होगी, टैप करो और देख लो। इवन मैंने जवान की ट्रेलर का भी रिव्यू किया है, अगर वो भी नहीं देखा है तो वो भी देख लेना। सो मिलता हूँ ऐसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.